Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends, इस वीडियो में हम लोग 67th bpsc PT exam 2021 के लिए महेश कुमार बर्नवाल का जो बीपीएससी के लिए Practice Set आया हुआ है उसका हम लोग सेट नंबर थ्री इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने सेट नंबर वन और सेट नंबर टू को कवर कर लिया था दो वीडियो में। दोनों वीडियोज़ का लिंक आपको आज की इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जरूर देख लीजिएगा फ्रेंड्स। और चैनल पर पहली बार अगर आप आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, ताकि जब भी इस तरह का कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने बताया कि इस वीडियो में हम लोग महेश कुमार बर्नवाल का जो बीपीएससी के लिए Practice Set आया हुआ उसका सेट नंबर थ्री यानी कि अभ्यास प्रश्न पत्र संख्या तीन को कवर करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये सीडीपीओ के लिए भी उपयोगी है, इसीलिए जो सीडीपीओ के कैंडिडेट्स हैं वो वीडियो को पूरा देखेंगे। पहला प्रश्न पढ़िएगा। पहला प्रश्न है कि मणिक मेकलई महाकाव्य का लेखक कौन है। कोशिश कीजिएगा आप लोग पाँच से सात सेकंड के बीच में अपना आंसर दे देने के लिए। उसके बाद जो भी करेक्ट आंसर होगा पूरी डिटेल में मैं आपको बता दूंगा। तो मणिक मेकलई महाकाव्य के लेखक जो हैं ये सतनार हैं, ठीक है। यह सतनार के द्वारा लिखा गया एक काव्य ग्रंथ है। तो right answer option number A हो जाएगा सतनार। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि निम्नलिखित संधियों का सही कालक्रम निर्धारित कीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, पुरंदर की जो संधि है यह सोलह सौ पैंसठ में, कब? तो सोलह सौ पैंसठ में जो है शिवाजी और मुगल सेनापति महाराजा जयसिंह के मध्य हुआ था। साथ ही साथ देखिए पुरंदर की संधि जो है सत्रह सौ छिहत्तर में भी हुई थी। सत्रह सौ छिहत्तर में जो पुरंदर की संधि हुई थी इसके तहत कंपनी ने रघुनाथ राव के समर्थन को वापस ले लिया था। तो दोनों तरह से ध्यान रखेंगे, सत्रह सौ छिहत्तर में भी हुआ था और सोलह सौ पैंसठ में भी हुआ था। तो यहाँ पर हम सोलह सौ पैंसठ ले लेते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, जो कि शिवाजी और इसके बीच हुआ था, जयसिंह के मध्य हुआ था। उसके बाद देखिएगा कि मुंगी शिवगांव की संधि ये जो हुई थी सत्रह सौ अट्ठाईस में हुई थी। कब हुई थी फ्रेंड्स? सत्रह सौ अट्ठाईस में हुई थी, बाजीराव प्रथम और हैदराबाद के निजाम आसिफ शाह के मध्य में। उसके बाद सालबाई की जो संधि है, सालबाई की संधि ये सत्रह सौ बयासी में हुआ था अंग्रेज और मराठों के मध्य, और इसी सालबाई की संधि के तहत प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध समाप्त हुआ था। और बेसिन की जो संधि है ये अठारह सौ दो में हुआ था बाजीराव द्वितीय और अंग्रेजों के मध्य। इस प्रकार से यह क्रम इसका जो है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, सोलह सौ पैंसठ, उसके बाद जो है ये दूसरा, फिर हो जाएगा तीसरा, ठीक है, बिल्कुल ये क्रम से हो जाएगा। चलिए दूसरा तीसरा चौथा, पहला दूसरा तीसरा चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि कम्युनल अवार्ड की घोषणा वर्ष उन्नीस सौ बत्तीस में किसने किया था। तो देखिए कम्युनल अवार्ड की घोषणा सोलह अगस्त, डेट याद रखेंगे फ्रेंड्स, सोलह अगस्त उन्नीस सौ बत्तीस को रैमजे मैकडोनाल्ड ने विवादास्पद जो था ये कम्युनल अवार्ड, जिसको कि सांप्रदायिक पंचाट भी कहा जाता है, इसकी घोषणा की थी। इसका अनुसार दलितों को हिंदुओं से अलग मान करके उनको अलग प्रतिनिधित्व देने को कहा गया और दलित वर्गों के लिए अलग निर्वाचन मंडल का प्रावधान किया गया था। तो राइट आंसर हो जाएगा रैमजे मैकडोनाल्ड।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि बौद्ध ग्रंथ मज्झिम निकाय किस भाषा में है? तो देखिए यह जो मज्झिम निकाय है यह सुत्त पिटक के पांच निकायों में से एक है। सुत्त पिटक के पांच निकाय हैं। ये पांच निकाय कौन कौन से हैं? तो दिघ निकाय है, मज्झिम निकाय है, संयुक्त निकाय है। यहाँ मैं लिख देता हूँ संयुक्त निकाय, उसके बाद अंगुत्तर निकाय और खुद्दक निकाय, खुद्दक निकाय, ठीक है, खुद्दक निकाय। तो ये पांच निकाय हैं किसके? तो सुत्त पिटक के, ठीक है। दिघ निकाय, मज्झिम निकाय, संयुक्त निकाय, अंगुत्तर निकाय और खुद्दक निकाय। तो ये मज्झिम जो है यह पूछा गया है इसकी भाषा, तो आपको भा, भाषा पता है कि जो तीनों पीटक हैं उनकी भाषा क्या है? पाली है। तो right answer option number C हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि चौरी चौरा की घटना किसके स्थगन से संबद्ध है? तो देखिए राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका असहयोग आंदोलन, option number C right answer हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस वेद में बीमारियों के उपचार दिया गया है? तो देखिए फ्रेंड्स आपको पता है कि अथर्ववेद जो है इसमें रोग निवारण, वशीकरण, जादू टोना, मरण, भूत प्रेत, इन सब का जिक्र किया गया है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अथर्ववेद। उसके बाद देखिएगा किस मुगल सम्राट के शासनकाल के दौरान उपनिषदों का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था? तो फारसी भाषा में अनुवाद जो है उपनिषदों का ये शाहजहां के शासनकाल के दौरान शाहजहां का जो पुत्र था दारा शिकोह, उसी के द्वारा सिर ए अकबर के नाम से किया गया था। किस नाम से किया गया था? सिर ए अकबर के नाम से किया गया था। तो राइट आंसर शाहजहां हो जाएगा, option number C correct answer हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि नचिकेता और यम के मध्य प्रसिद्ध संवाद का उल्लेख निम्नलिखित में से किस उपनिषद में मिलता है? तो फ्रेंड्स ये मिलता है कठोपनिषद में, ठीक है। कठोपनिषद में मृत्यु के देवता यम और 12 वर्ष की आयु के बालक नचिकेता, जिसने मृत्यु के अर्थ एवं उससे अतिरिक्त की खोज में अपना घर छोड़ दिया था, उन्हीं के मध्य यह संवाद में उल्लेख किया गया कठोपनिषद में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि शासकों एवं उनके द्वारा रचित ग्रंथों के संदर्भ में निम्नलिखित युगों में से कौन सही सुमेलित है? इसमें से सही सुमेलित आपको बताना है। तो चलिए बताइए राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो देखिए ये जो महेंद्र वर्मन है, मत विलास प्रहसन जो है इन्हीं की रचना है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। कृष्णदेव राय की अगर हम बात करते हैं तो इनकी आमुक्त मल्याद है, जामवती कल्याणम है, ठीक है। उसके बाद अगर सोमेश्वर की बात करते हैं तो सोमेश्वर का है मानसोल्लास, ठीक है, मानसोल्लास यहाँ पर दिया गया है। भोजदेव का है ये समरागणम है, ठीक है, यहाँ पर देखिए दिया गया है समरागणम सूत्रधार, तो करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद देखिएगा कि किस राजा की कहानी मुद्रा राक्षस नाटक का विषय है।
तो मुद्रा राक्षस, मुद्रा राक्षस जो है ये विशाख दत्त की है, ठीक है। और इस ग्रंथ से मौर्य वंश का जो इतिहास है मुख्यतः चंद्रगुप्त मौर्य के जीवन पर इस पर प्रकाश डाला गया है। इसमें चंद्रगुप्त मौर्य को वृषल, ठीक है, वृषल अथवा कुलहीन कहा गया है। तो राइट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। इससे पहले फ्रेंड्स हम लोगों ने एडुटेरिया का जो बिल्कुल नया Practice Set आया हुआ है बीपीएससी के लिए, उसका हम लोगों ने छः सेट कवर किया है। साथ साथ ये भी Practice Set चल रहा है, दोनों Practice Set चल रहा है। उसके बाद जो घटना चक्र पूर्वावलोकन है बीपीएससी के जो प्रीवियस ईयर के प्रश्न दिए गए हैं, बिल्कुल जो नया वाला घटना चक्र आया हुआ है उसको हमने कंप्लीट कवर करा दिया है, सब्जेक्ट वाइज कवर कराया है। हिस्ट्री में भी हमने मॉडर्न हिस्ट्री को एक जगह कवर कराया हुआ है, उसके बाद मध्यकालीन हिस्ट्री को एक जगह पर और प्राचीन भारत को एक जगह पर कवर कराया हुआ है। ठीक उसी प्रकार से साइंस को हमने एक वीडियो में, फिजिक्स को दूसरे वीडियो में, केमिस्ट्री को और तीसरे वीडियो में बायो को कवर कराया है। बिहार स्पेशल भी कवर मैंने करा दिया है। बहुत सारे वीडियो जो है सीडीपीओ के लिए और 67th BPSC के लिए मैंने कवर कराया है। सौ से भी अधिक वीडियो प्लेलिस्ट में सबका बना दिया हूँ, ठीक है, सबको देख लीजिएगा। पंचतंत्र दंत कथाएं किसके द्वारा रचित है? तो देखिए ये जो हो जाएगा आपका विष्णु शर्मा का, ठीक है, option number B right answer हो जाएगा। ये समकालीन गुप्त शासकों के समकालीन थे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और देखिए मुगल काल में पंचतंत्र का फारसी में अनुवाद अनवर सुहैली नाम से अबुल फजल ने किया था और मौलाना हुसैन फैजी ने यार ए दानिश के नाम से किया था, तो इसको भी ध्यान रखना है आपको। उसके बाद देखिए कांचीपुरम स्थित कैलाश मंदिर किस वंश के शासनकाल के दौरान बनाया गया था? तो फ्रेंड्स ये बनाया गया था किसके? तो पल्लव शासकों के दौरान, ठीक है। देखिए यह जो है दक्षिण भारत की एक द्रविड़ शैली से निर्मित जो है यह मंदिर है। और देखिए इसको बनवाया था किसने? तो पल्लव शासक नरसिंह वर्मन द्वितीय ने, नरसिंह वर्मन द्वितीय ने बनवाया था। और ये जो कांचीपुरम का कैलाश मंदिर है इसको राज सिद्धेश्वर मंदिर भी कहा जाता है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित है? बताइए कौन सही सुमेलित हो जाएगा? तो महाबलीपुरम मंदिर का निर्माण अभी मैंने बताया पल्लव शासक करवाए थे। एलोरा की गुफाएं जो हैं इसको विभिन्न शासकों के दौरान विभिन्न काल में करवाया गया था, ठीक है। उसके बाद खजुराहो का चंदेल हो जाएगा, बिल्कुल ये सही दिया गया है। मीनाक्षी मंदिर जो है यह पांड्य शासकों के द्वारा बनवाया गया था, तो ये गलत हो जाएगा। तो right answer option number C हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि मौर्य काल के दौरान सीता शब्द का क्या अर्थ था? सीता शब्द का अर्थ था क्या? तो ये था आपका राजभूमि से राजस्व, ठीक है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उसके बाद देख लीजिएगा कि निम्नलिखित घटनाओं को सही कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ से आप इजीली पकड़ सकते हैं। सबसे पहले जो था ये चंपारण सत्याग्रह था। तो देखिए चंपारण सत्याग्रह यानी कि दो नंबर यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। चंपारण सत्याग्रह 1917 में हुआ था। अहमदाबाद जो मीड हड़ताल है ये फरवरी मार्च 1918 में हुआ था। खेड़ा आंदोलन मार्च 1918 में हुआ था, 22 मार्च 1918 को खेड़ा सत्याग्रह। और असहयोग सबसे लास्ट में हो जाएगा 1920-22 में। तो ऑप्शन के हिसाब से सी जो है करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा।
उसके बाद देखिएगा कि मुगलकालीन सैन्य प्रणाली के अंतर्गत दो अस्पा और सिंह अस्पा प्रणाली किसके द्वारा प्रारंभ की गई थी? तो यह जो शुरू की गई थी ये की गई थी किसके द्वारा? जहांगीर के द्वारा। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे जहांगीर के द्वारा की गई थी। और सर्वप्रथम यह जो पद था दो अस्पा और सिंह अस्पा का, यह दिया किसको गया था? तो महावत खां को दिया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है। देखिए नहीं पूछा गया है। दीवाने बंदगान जो है, दीवाने बंदगान, इसके स्थापना फिरोज तुगलक ने किया था। ये जो था दीवाने बंदगान, ये एक दास विभाग था। ठीक है, उसके बाद देखिएगा तो ये आपका सुमेलित नहीं है। एक मिनट, दीवाने बंदगान फिरोज तुगलक ये सुमेलित है। ठीक है, उसके बाद दीवाने रियासत, दीवाने रियासत जो है बाजार नियंत्रण के लिए एक विभाग था, अलाउद्दीन खिलजी ने इसको स्थापित किया था, ये भी सही है। दीवाने अमीर कोही, ये जो था एक कृषि विभाग था और इसकी स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक ने करवाया था, तो ये गलत दिया गया है। दीवाने अर्ज जो था यह एक सैन्य विभाग था और इसका स्थापना बलबन ने करवाया था, सही है। सुमेलित नहीं पूछा गया तो नहीं हो जाएगा option number C. Next question देखिएगा कि अमृतसर की संधि किसके बीच हुई थी? तो अमृतसर की जो संधि है यह हुई थी किसके बीच में? तो यह संधि जो है 1809 में, ध्यान रखेंगे 1809 ईस्वी में जो है यह हुआ था रंजीत सिंह और चार्ल्स मेटकॉफ के बीच में। ठीक है, तो right answer option number A हो जाएगा। रंजीत सिंह की राजधानी लाहौर थी। रंजीत सिंह का राज्य चार सूबों में बटा हुआ था, चार सूबों में बटा हुआ था। ये चार सूबे कौन थे? तो पेशावर था, कश्मीर था, मुल्तान था और लाहौर था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि शुद्धि आंदोलन चलाने का श्रेय प्राप्त है, तो ये दिया जाता है किसको? तो ये चलाने का श्रेय स्वामी दयानंद सरस्वती ने धर्म परिवर्तन कर चुके लोगों को पुनः हिंदू धर्म में प्रवेश करने के लिए प्रेरणा के से लेकर के इसको चलाया था, तो ये आर्य समाज हो जाएगा दयानंद सरस्वती। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन वर्ष 1946 के कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? तो कैबिनेट मिशन जो था इसमें कौन कौन से थे? तो पैंथिक लॉरेंस था, स्टेफोर्ड क्रिप्स था और ए वी अलेक्जेंडर था। क्लीमेंट एटली नहीं था, option number D right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए किस ग्रंथ में पटना को पालीब्रोथा कहा गया है? तो ये मेगास्थनीज की इंडिका में कहा गया है। बिहार में नमक सत्याग्रह की शुरुआत कब हुई थी? बिहार में नमक सत्याग्रह की शुरुआत जो है ये 6 अप्रैल 1930 को हुई थी। ठीक है, तो 6 अप्रैल 1930 हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके बारे में अगर हम बात करें तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इसकी रूपरेखा तैयार की थी और सर्वप्रथम सारण और चंपारण में नमक सत्याग्रह की शुरुआत हुई थी। वायकम सत्याग्रह की शुरुआत किसके विरुद्ध किया गया था? वायकम सत्याग्रह एक प्रकार का गांधीवादी आंदोलन था, ब्राह्मणवाद के विरुद्ध तथा मंदिरों में प्रवेश को लेकर के चलाया गया था। इसका क्षेत्र विस्तार केरल था। नारायण गुरु, एन कुमारन, टी के माधवन जैसे बुद्धिजीवियों ने छुआछूत के खिलाफ आवाज़ उठाई थी, तो ये छुआछूत के खिलाफ हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेबरनेकल ऑफ न्यू डिस्पेंसेशन नामक संघ की स्थापना का श्रेय किसको दिया जाता है? तो देखिए ये टेबरनेकल ऑफ न्यू डिस्पेंसेशन नामक संघ की स्थापना का श्रेय जो है ये किसको दिया जाता है? तो ये दिया जाता है केशव चंद्र सेन को। ठीक है, केशव चंद्र सेन को। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका option number B, Keshav Chandra Sen. चलिए 1866 में इन्होंने इसकी स्थापना की थी, 1866 में इस संघ की स्थापना इन्होंने किया था। उसके बाद देखिए कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम मूल अधिकार की मांग की गई थी? तो ये आपका 1931 का जो कराची अधिवेशन था जिसका अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था, उसी में किया गया था। नेक्स्ट देखिएगा कि इनमें से किस विद्रोह के समय बंगाल में एक किसान संघ की स्थापना की गई थी? तो बंगाल में एक किसान संघ की स्थापना जो है ये की गई थी आपको पाबना विद्रोह के दौरान। ठीक है, पाबना विद्रोह बंगाल के पाबना क्षेत्र में जमींदारों के शोषणकारी रवैयों के विरुद्ध हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाबना विद्रोह। ठीक है, जमींदारों के अत्याचार के विरुद्ध 1873 में पाबना जिले में यूसुफ शाही परगने में एक किसान संघ का गठन किया गया था। उसके बाद देखिए संथारा प्रथा का संबंध निम्नलिखित में से किस संप्रदाय से? अब देखिए संथारा को और अन्य नामों से भी जाना जाता है, जैसे कि सलेखना पद्धति, उसके बाद समाधि मरण, इच्छा मरण, संन्यास मरण। ठीक है, तो अब आपको सलेखना जैसे ही मैंने कहा आपको याद हो गया होगा कि चंद्रगुप्त मौर्य ने इसी पद्धति से अपना जीवन त्याग किया था श्रवण बेलगोला में। तो ये जैन धर्म से संबंधित है। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दिया था? तो फ्रेंड्स ये दिया था अकबर द्वितीय ने। किसने दिया था? अकबर द्वितीय ने दिया था। Option number A right answer हो जाएगा। शेर शाह के राजनैतिक अभियानों का सही क्रम क्या है? सही क्रम बताना है। तो देखिए गोखरों का युद्ध जो है ये 1500, यहाँ पे शुरू करता हूँ, ये 1541 हो जाएगा। मालवा का जो अभियान है ये हो जाएगा आपका 1542 में। मारवाड़ का अभियान जो है ये हो जाएगा 1544 में। और रायसीन का जो अभियान है ये आपका हो जाएगा 1543 में। तो देखिए अब आप इसको आसानी से मिला सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के तुरंत बाद की घटना किसको मानी जाती है? तो ये घटना जो है फ्रेंड्स ये नील विद्रोह है, ये अठारह सौ उनसठ साठ के दरमियान जो हुआ था। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। सभी कथन को पढ़िएगा, असत्य इसमें से आपको चुन करके बताना है। चारों कथन आपको दिख रहा होगा। तो देखिए इसमें से जो असत्य कथन दिया गया है वो दिया गया है शीत एवं टुंड्रा प्रधान क्षेत्रों में पाई जाने वाली वनस्पति को जीरोफाइट कहा जाता है। देखिए इसको कहा जाता है क्या? क्रायोफाइट कहा जाता है, जीरोफाइट नहीं कहा जाता है। जीरोफाइट उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय क्षेत्र में जो वनस्पति उगते हैं उनको जीरोफाइट कहा जाता है, तो ये गलत हो जाएगा। उसके बाद देख लीजिएगा कि बोधि वृक्ष को क्षति किस शासक ने पहुंचाई थी? तो गौड़ नरेश शशांक ने पहुंचाई थी, इसको कटवा दिया था। उसके बाद देखिएगा कि वहांगानुई नदी जिसे कि जीवित मानव का दर्जा प्राप्त है किस देश में प्रवाहित होने वाली नदी है?
तो देखिए ये प्रवाहित होती है न्यूजीलैंड में, ठीक है, न्यूजीलैंड में प्रवाहित होती है। और न्यूजीलैंड को आपको याद होगा कि दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि इनमें से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा कहा जाता है। ये भारत के आठ राज्यों से गुजरती है। उंगली पर काउंट कीजिए इन आठों राज्यों का नाम: राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से होकर के यह गुजरती है। ठीक है, यह जो है कहाँ से नहीं गुजरती है? तो यह मणिपुर से होकर के नहीं गुजरती है। उसके बाद देखिए एक प्रमुख टेक्टोनिक प्लेट, भारतीय प्लेट जहां भारत स्थित है, किस प्राचीन महाद्वीप से अलग हुआ है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, गोंडवाना लैंड इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए भारत की मुख्य पर्वत श्रृंखलाओं में यह शामिल नहीं है, तो कौन सा इसमें शामिल नहीं है फ्रेंड्स बताइए? तो इसमें शामिल हिंदू कुश नहीं है, option number B right answer हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हिंदू कुश पर्वत श्रृंखला अफगानिस्तान तथा पाकिस्तान के मध्य स्थित है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि लाल मिट्टी पर खेती करना कठिन है क्योंकि इसका रीज़न क्या है? तो लाल मिट्टी सामान्य से लेकर के भारी वर्षा वाले जो दशा है प्राचीन क्रिस्टलीय शैलों से निर्मित हुआ है और यह अपेक्षाकृत कम उपजाऊ होती है। इस मिट्टी में जल धारण की भी क्षमता कम होती है। ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा इसकी जल धारण करने की क्षमता कम होती है। उसके बाद देखिए वनस्पतियों के समान ऊंचाई वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या कहा जाता है? तो देखिए ये रेखा जो है इसको आइसोफाइट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आइसोफाइट कहा जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद समुद्र के अंदर समान गहराई को मिलाने वाली जो रेखा है उसको आइसोबाथ कहा जाता है। समान तापमान वाले क्षेत्रों को प्रदर्शित करने वाली रेखा को आइसोथर्म कहा जाता है। ठीक है, और मानव जनसंख्या के समान वितरण वाले स्थानों को दर्शाने वाली रेखा को आइसोप्रैक्ट कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, कील नहर अवस्थित है। कील नहर अवस्थित है, कील नहर उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर के मध्य अवस्थित है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि गल्फ स्ट्रीम है, तो गल्फ स्ट्रीम एक उष्ण महासागरीय जलधारा है। यह मैक्सिको की खाड़ी से उत्पन्न होकर के संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के पूर्वी तट के सहारे बहती हुई न्यूफाउंडलैंड के दक्षिणी पूर्वी तट को स्पर्श करते हुए पश्चिमी यूरोप के स्कैंडिनेविया तक पहुंचती है। ठीक है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यह एक महासागरीय जलधारा है। प्रवाल विरंजन का शाब्दिक अर्थ होता है, प्रवाल विरंजन का शाब्दिक अर्थ होता है शैवाल का सफेद रंग होना। ठीक है, शैवाल का सफेद रंग हो जाना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। भारत में कपास की फसल मुख्य रूप से इसमें उपजाई जाती है, तो कपास की फसल जो है मुख्य रूप से काली मिट्टी में, ठीक है, इसको रिगुर मिट्टी भी कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। और देखिए यह जो है इसको स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहा जाता है। सर्वाधिक विस्तार महाराष्ट्र में है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है? सिंधु नदी की जो सहायक नदी इसमें से नहीं है वो चंबल नदी हो जाएगा। ठीक है, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? सही सुमेलित इसमें से कौन सा है? देखिए जो स्टेपी जो है ये मध्य एशिया, ये आपका हो जाएगा सही। पंपास उत्तरी अमेरिका, तो देखिए पंपास जो है ये आपका उत्तरी अमेरिका में नहीं दक्षिणी अमेरिका में, तो ये गलत हो जाएगा, अर्जेंटीना में है। उसके बाद देखिएगा कि रेजलैंड्स कहाँ पर है, तो देखिए रेजलैंड्स जो है ये आपका हो जाएगा कहाँ पर, ये हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। रेजलैंड्स ऑस्ट्रेलिया में गलत दे दिया गया है, दक्षिण अफ्रीका गलत है। रेजलैंड्स डाउन्स जो है ऑस्ट्रेलिया में, डाउन्स, ठीक है, डाउन्स, यहाँ मैं लिख देता हूँ डाउन्स, यहाँ पर देखिए डाउन्स ऑस्ट्रेलिया देखिए दिया भी गया है, सही है, तो सही हो जाएंगे आपका ए और ए और डी, ठीक है, ए और डी, तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत की निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति अपने अफ्रीकी मूल के लिए प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स यह है कौन सा, कर्नाटक की सिद्दी या हबसी, ठीक है, यह अफ्रीकी मूल की एक जनजाति है जो दक्षिण एशिया में निवास करती है, तो ये हो जाएगा कर्नाटक की सिद्दी या हबसी, ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा कि इनमें से किस भारतीय राज्य की सीमा बांग्लादेश से लगती है? तो देखिए पांच राज्य हैं, ये राज्य हैं असम, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा, ठीक है। तो ऑप्शन में देखिए यहाँ पर मिजोरम दिया, दिया गया है, right answer option number A हो जाएगा मिजोरम। क्लियर है। चलिए, और देखिए बांग्लादेश के साथ सबसे जो अधिक सीमा है ये पश्चिम बंगाल साझा करता है। हिंद महासागर के निम्नलिखित द्वीपों में से पश्चिम से पूर्व की ओर व्यवस्थित करें, पश्चिम से पूर्व की ओर, तो ये आपका हो जाएगा कौन सा, तो बिल्कुल जो है ये क्रम से दे दिया गया है, ठीक है, बिल्कुल ये क्रम से दे दिया गया है, तो इसको ध्यान रखेंगे। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, right answer option number A हो जाएगा इसका, पश्चिम से पूर्व की ओर। चलिए उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से किस खनिज को मेटल ऑफ होप कहा जाता है? आशा धातु कहा जाता है, मैंने बताया था ना, आशा धातु यूरेनियम को कहा जाता है। Option number C right answer हो जाएगा यूरेनियम को, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि इनमें से केंद्र शासित प्रदेश का विस्तार तीन राज्यों में है, किस केंद्र शासित प्रदेश का विस्तार तीन राज्यों में है बताइए? तो ये है आपका पुदुचेरी, ठीक है, पुदुचेरी तीन राज्यों में फैला हुआ है, जिसके अंतर्गत आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और मूल पुदुचेरी सम्मिलित है। आंध्र प्रदेश में यमन यनम है, तमिलनाडु में कराईकल और माहे केरल में है, और एक मूल रूप से पुडुचेरी हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। विश्व के अधिकांश सक्रिय ज्वालामुखी पेटियां निम्नलिखित में से किन पेटियों में पाए जाते हैं? तो ये कहाँ पाए जाते हैं? तो देखिए फ्रेंड्स, ये जो पाए जाते हैं विश्व के अधिकांश ज्वालामुखी है परिप्रशांत पेटी एवं यूरेशिया के मध्य महाद्वीपीय पेटी में पाए जाते हैं, ठीक है। परिप्रशांत महासागरीय पेटी को प्रशांत महासागर का अग्निवलय या ज्वालावृत्त कहा जाता है, आपने पढ़ा भी होगा। तो राइट आंसर उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि परिप्रशांत पेटी और यूरेशिया, ठीक है, तो अभी मैंने बताया आपको कि परिप्रशांत पेटी एवं यूरेशिया के मध्य महाद्वीपीय पेटी, मध्य महाद्वीपीय पेटी, तो एक से अधिक राइट आंसर इसका हो जाएगा। अरावली एवं विंध्यन श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार स्थित है? तो ये पठार है मालवा का पठार, option number D right answer हो जाएगा, ठीक है, मालवा का पठार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि सामान्यतः पूरे ग्रह पर लगभग समान रात और समान दिन को क्या कहा जाता है? तो इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है विषुव, ठीक है, इसको विषुव कहा जाता है। Right answer option number C हो जाएगा, विषुव कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसे केप कॉमरिन के नाम से जाना जाता है? केप कॉमरिन के नाम से जाना जाता है किसको? तो इसको जाना जाता है कन्याकुमारी को, ठीक है, कन्याकुमारी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद देखिए मा, मालदा गैप में किस मृदा की उपलब्धता के कारण मैनग्रोव वनस्पति का विकास हुआ है? तो ये हो जाएगा आपके पीट मृदा, ठीक है, किस मृदा के कारण? तो पीट मृदा या जैव मृदा भी इसको कह सकते हैं, पीट मृदा राइट आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि इनमें से कौन सी पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है? कौन सी जो नदी है पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है? तो ये नर्मदा एवं ताप्ती हो जाएगा, नर्मदा एवं ताप्ती, तो नर्मदा भी है और ताप्ती भी दिया गया है, तो उपरोक्त में से एक से अधिक राइट आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि तिब्बत में ब्रह्मपुत्र नदी किस नाम से जानी जाती है? तो तिब्बत में जो है ब्रह्मपुत्र नदी को जाना जाता है सांगपो नाम से। किस नाम से? सांगपो नाम से। बांग्लादेश में जमुना के नाम से जानी जाती है, तो ये सांगपो हो जाएगा। उसके बाद देखिए कुंचिकल जलप्रपात जो है ये वराही नदी पर है, कहाँ पे? तो कर्नाटक में, तो राइट आंसर वराही नदी पर हो जाएगा। उसके बाद देखिए पारसनाथ हिल, पारसनाथ की पहाड़ी इनमें से किस पर्वत श्रृंखला की सबसे ऊंची चोटी है? तो यह ऊंची चोटी है किसकी? तो राइट आंसर हो जाएगा छोटा नागपुर पठार की। तो देखिए ऑप्शन में छोटा नागपुर पठार नहीं दिया गया है, तो उपरोक्त में से कोई नहीं इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से किस मृदा को कॉप मृदा या कछारी मृदा भी कहा जाता है? तो जलोढ़ मृदा मूलतः जो है हिमालय से निकलने वाली नदियों द्वारा बहा कर लाए गए अवसादों के निक्षेपों से या सागर द्वारा पंचमगन के उपरांत छोड़े गए गाद से होती है, इसे कॉप मृदा या कछारी मृदा कहा जाता है। Option number C right answer हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण पूर्व में स्थित है, तो क्या स्थित है? तो फ्रेंड्स ये स्थित है आपका तस्मान सागर, ठीक है, तस्मान सागर स्थित है। Right answer option number सी हो जाएगा। इनमें से कौन सा जीव स्तनधारी जीव नहीं है? स्तनधारी जीव नहीं है तो इसमें से नहीं कौन सा हो जाएगा? डायटम हो जाएगा, ठीक है, डायटम हो जाएगा। डायटम एक कोशिकीय शैवाल है जिसका उपयोग पानी में डूब डूबने से हुई मृत्यु का पता लगाने में किया जाता है। उसके बाद देखिए कवक एवं बैक्टीरिया किस समूह के जंतु हैं? तो कवक एवं बैक्टीरिया जो हैं ये हैं आपके मृतजीवी, ठीक है, ये मृतजीवी कहलाते हैं। राइट आंसर मृतजीवी हो जाएगा। ग्रीन हाउस प्रवाह में प्रभाव में वृद्धि करने वाले सबसे प्रभावी कारक कौन से हैं? सबसे प्रभावी कारक जो है इसमें से आपका जलवाष्प हो जाएगा, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड होता है, उसके बाद मीथेन होता है, फिर नाइट्रस ऑक्साइड होता है। तो सबसे ज़्यादा पूछा गया तो जलवाष्प हो जाएगा। ब्लैक होल के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और सेशन जब समाप्त होगा तो इसे शेयर भी कर दीजिएगा। तो ये एस चंद्रशेखर ने किया था, ठीक है, एस चंद्रशेखर ने ब्लैक होल सिद्धांत का प्रतिपादन किया था और उन्नीस सौ तिरासी में भौतिकी के नोबेल पुरस्कार से इन्हें सम्मानित भी किया गया था। पृथ्वी के जलमंडल का जमा हुआ भाग क्या कहलाता है? तो इसको क्या कहा जाता है? ये कहलाता है cryosphere. Option number B right answer हो जाएगा, क्रायोस्फीयर कहा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि प्रकाश वैद्युत प्रभाव के आविष्कारकर्ता कौन थे? तो देखिए फ्रेंड्स, प्रकाश वैद्युत प्रभाव के आविष्कारकर्ता यानी कि सर्वप्रथम जो है अठारह सौ सत्तासी में हेनरिक हर्ट्ज ने इसकी खोज की थी, तो हेनरिक हर्ट्ज हो जाएगा। उसके बाद देखिए इनमें से किस रोग का वाहक एडिज इजिप्टी नामक मच्छर नहीं है? नहीं शब्द लगा हुआ है, ध्यान देंगे। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी मलेरिया, ठीक है। मलेरिया जो होता है ये आपको किसके कारण से होता है? मादा एनिफ्लिज मच्छर जो होता है ये प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ जो है इसका वाहक होता है, इसी के कारण होता है, तो ये मलेरिया नहीं होगा। उसके बाद देखिएगा कि दमा और गंजापन बीमारी का वजह क्या है? तो ये कवक के कारण होते हैं, ठीक है। Option number A right answer हो जाएगा, फंगस। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि त्वचा, स्तन, मस्तिष्क में होने वाले कैंसर को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स इसको क्या कहा जाता है? इसको कार्सिनोमा कहा जाता है। Option number C right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, और यहाँ पर देखिए ये जो लिम्फोमा है ना, यह भी कैंसर का रूप है, यह अस्थि मज्जा, प्लीहा, यकृत आदि में होता है। उसके बाद सार्कोमा जो है यह रक्त पेशियां, उपास्थि, अस्थि में होता है। और देखिए ल्यूकेमिया जो है इसको ब्लड कैंसर कहा जाता है, डब्ल्यूबीसी की संख्या अधिक बढ़ने के कारण यह उत्पन्न होता है। मनुष्य के आहार नाल की लंबाई, देखिए फीट में ऑप्शन दिया गया है, मीटर में पूछा जाता है तो आठ से दस मीटर होता है, ठीक है। ऑप्शन में आठ से दस, मेनली नौ इसको कहा जा सकता है, नौ से दस मीटर। तो आप फीट में पूछा गया है तो तीस फीट लगभग इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिएगा कि एलिसा नामक जांच किस रोग की पहचान के लिए की जाती है? तो एलिसा किया जाता है, एलिसा का फुल फॉर्म होता है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे, ठीक है। ये होता है आपका एड्स की जांच के लिए, एचआईवी की जांच के लिए। Option number B right answer इसका हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किसे कोशिकीय ईंधन भी कहा जाता है? तो कोशिकीय ईंधन किसको कहा जाता है? ग्लूकोज को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। दिन में आकाश का रंग नीला दिखाई देना प्रकाश की किस क्रिया का उदाहरण है? तो यह किसके कारण दिखाई देता है फ्रेंड्स? यह प्रकीर्णन के कारण से। उसके बाद देखिए इंद्रधनुष बनने का कारण क्या है? तो इंद्रधनुष देखिए बनने का कारण हो जाएगा अपवर्तन और परावर्तन। देखिए प्राथमिक इंद्रधनुष और द्वितीयक इंद्रधनुष। प्राथमिक इंद्रधनुष जो है इसमें लाल रंग बाहर की ओर होता है और बैंगनी रंग अंदर की ओर होता है, और द्वितीयक में इसका अपोजिट हो जाएगा, बैंगनी बाहर की तरफ और लाल अंदर की तरफ। देखिए प्राथमिक इंद्रधनुष कब बनता है? जब वर्षा की बूंदों पर आपतित होने वाली सूर्य की किरणों का दो बार अपवर्तन और एक बार परावर्तन होता है तब प्राथमिक इंद्रधनुष बनता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अनुशंसा के अनुसार केंद्रीय करों में बिहार की हिस्सेदारी कितनी है? तो यह है आपका दस दशमलव जीरो छः प्रतिशत। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह हैं, एन के सिंह ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए बिहार सरकार द्वारा जैविक खेती प्रोत्साहन योजना के तहत कुल कितने जिलों को जैविक खेती हेतु अंगीकृत किया गया है? तो ये किया गया है बारह जिलों को, ठीक है, बारह जिलों को किया गया है। Right answer option number A हो जाएगा इसका। आमतौर पर वर्णांधता, जिसको कलर ब्लाइंडनेस भी कहा जाता है, क्या है? तो यह एक अनुवांशिक रोग होता है, ठीक है, option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि पौधों का कौन सा हिस्सा पानी और खनिज के परिवहन को सक्षम बनाता है? तो यह हिस्सा कौन सा है? ये जाइलम है, ठीक है, option number C right answer हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो ये कान की स्टेप्स हड्डी है। देखिए option number C right answer हो जाएगा। सबसे लंबी हड्डी जो है यह फीमर हड्डी है, जो कि जांघ की हड्डी है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक गुर्दे की पत्थरी का निर्माण करने वाली सर्वाधिक सामान्य यौगिक है? तो यह यौगिक कौन सी है फ्रेंड्स? यौगिक कैल्शियम ऑक्सलेट है। उसके बाद देखिए अपराधी को पहचानने के लिए फॉरेंसिक विभाग की निम्नलिखित तकनीक का उपयोग करता है। फॉरेंसिक विभाग जो है किस तकनीक का उपयोग करता है? तो यह DNA fingerprint, option number C right answer हो जाएगा, डीएनए फिंगरप्रिंट। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि ए बी रक्त वर्ग वाला एक व्यक्ति जो है, सभी ऑप्शन को पढ़ लीजिएगा। चलिए तो देखिए ये जो होता है फ्रेंड्स किसी भी वर्ग से रक्त ले सकता है, क्योंकि इसको सर्वग्राहिता कहा जाता है, और ब्लड ग्रुप ओ को जो है यह यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है, सर्वदाता कहा जाता है। रक्त समूह की खोज यानी कि रक्त वर्ग की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था। यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? यूरिया का निर्माण जो होता है ये आपका लीवर में होता है, यकृत में होता है, ठीक है फ्रेंड्स। यूरिया का फॉर्मूला भी ध्यान रखिए, कभी-कभी पूछा जाता है, ठीक है। तो C N H two C O N H two इसका फॉर्मूला होता है। मेनली यहाँ पर जितने भी आपको यहाँ पर एलिमेंट दिख रहे हैं इनको, इनका नंबर काउंट करना है, इसको कई तरीके से लिखा जाता है, ठीक है।
निम्नलिखित में से कौन सा जीव पानी में आणविक ऑक्सीजन रिलीज करता है? तो यह जीव जो है ये है फाइटोप्लैंक्टन, ठीक है, फाइटोप्लैंक्टन राइट आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि निम्नलिखित रासायनिक पदार्थ में से कौन सा अग्नाशय द्वारा स्रावित किया जाता है? तो ये इंसुलिन होता है, ठीक है, इंसुलिन होता है। इंसुलिन की खोज किसने किया था? बैंटिंग और बेस्ट ने किया था। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषक मिनीमाता रोग के कारक होता है? तो मिनीमाता रोग का कारण जो है मरकरी है, एचजी होता है, पारा होता है। ऑप्शन नंबर इसका ये राइट आंसर हो जाएगा। बेलनाकार लेंस का प्रयोग किस दृष्टि दोष में किया जाता है? तो ये किया जाता है अबिंदुकता में, ठीक है, option number B right answer हो जाएगा। आंखों की वक्रता में समिति के कमी के, के कारण यह दोष जो है उत्पन्न होता है। यह दोष निवारण हेतु बेलनाकार लेंस का इस्तेमाल किया जाता है। उसके बाद देखिएगा कि विश्व का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? तो ये रेफेल्सिया है। कौन सा पुष्प है? रेफेल्सिया है। मानव पोषण के लिए टमाटर बहुल स्रोत होता है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? देखिए टमाटर में जो होता है मुख्य रूप से सिट्रिक एसिड पाया जाता है, ठीक है, सिट्रिक एसिड पाया जाता है। और इसके बाद अगर बात करें तो इसमें मैलिक अम्ल भी पाया जाता है, जिसके कारण यह एंटासिड का कार्य करता है। इसमें ऑक्जेलिक अम्ल भी उपस्थित होता है, परंतु इसकी मात्रा बहुत ही कम होती है ऑक्जेलिक एसिड की, ज़्यादा मात्रा सिट्रिक एसिड की होती है। आपको कहीं क्या ऑक्जेलिक एसिड भी बहुत सारे बुक में लिखा मिलेगा, लेकिन ज़्यादा ज़्यादातर मात्रा सिट्रिक एसिड की होती है। उसके बाद देखिए पीएम आशा किस क्षेत्र से संबंधित है? तो देखिए फ्रेंड्स, पीएम आशा प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान का उद्देश्य किसानों हेतु उनकी उपज के लिए पारिश्रमिक मूल्य सुनिश्चित करना है। The prime minister's farmer income protection scheme को जो है पीएम आशा कहा जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ये कृषक क्षेत्र से, option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए आयुष्मान भारत राष्ट्रीय स्वास्थ्य संरक्षण मिशन में निम्नलिखित में से कौन सी योजना सम्मिलित हुई है? बताइए। सभी ऑप्शन, चारों ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, पांचवा ऑप्शन आपको पता होगा। तो देखिए फ्रेंड्स, आयुष्मान भारत भारतीय स्वास्थ्य संरक्षण मिशन, आयुष्मान भारत मिशन के तहत एक केंद्र प्रायोजित योजना है। यह जो योजना है, यह योजना प्रति परिवार पाँच लाख रुपए की बीमा प्रदान करती है और इस स्कीम से दस करोड़ परिवार को लाभ मिलेगा। यह राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना और वरिष्ठ नागरिक स्वास्थ्य बीमा योजना नामक दो योजनाओं से मिलकर के बनाई गई है। तो एक तो हो जाएगा आपका राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना और एक हो जाएगा वरिष्ठ नागरिक स्वास्थ्य बीमा योजना। तो उपर्युक्त में से एक से अधिक राइट आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए रेलवे बजट का आम बजट में विलय किस समिति के सुझाव पर किया गया था? तो देखिए इसका जो है देवराय समिति के सुझाव पर जो है सत्रह अठारह में, दो हज़ार सत्रह अठारह में किया गया था। तो ये विवेक देवराय समिति हो जाएगा। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट, अंग्रेजी में इसको कहा जाता है क्या? Global financial stability report, G F S R, ठीक है, ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट। यह जारी करता है कौन? तो यह जारी करता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, international monetary fund. Next question देख लीजिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है, नहीं पूछा गया है। तो देखिए दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क का काठमांडू में है। एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग ये शंघाई में नहीं है, ये सिंगापुर में है, तो ये गलत हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष वाशिंगटन डीसी, संयुक्त राष्ट्र संघ न्यूयॉर्क, तो ऑप्शन नंबर बी जो है ये सुमेलित नहीं है। उसके बाद देखिए उत्पादन के कारकों में सम्मिलित नहीं किया जाता है, किसको सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो इसमें धन को सम्मिलित नहीं किया जाता है, ठीक है। तो right answer option number B हो जाएगा धन। उसके बाद देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की पिगोवियन कर प्रायः लगाया जाता है, पिगोवियन कर प्रायः लगाया जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स यह कर जो लगाया जाता है जो कंपनी अत्यधिक प्रदूषण उत्पन्न करती है उस पर लगाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, वास्तविक मुद्रा में सम्मिलित है, वास्तविक मुद्रा में सम्मिलित है, तो ये सम्मिलित है कौन सा इसमें से? देखिए सभी ऑप्शन दिख रहे होंगे, जो मुद्रा व्यवहारिक तरह से नोटों और सिक्कों के रूप में प्रचलन में है, तो option number A right answer इसका हो जाएगा। ई वेपिंग उत्पादन का आशय क्या है? ई वेपिंग उत्पादन का आशय क्या है? तो देखिए ये आपका हो जाएगा ई वेपिंग ई सिगरेट से, ठीक है, option number A right answer इसका हो जाएगा। ई सिगरेट यानी कि इलेक्ट्रॉनिक डिलीवरी सिस्टम का सबसे सामान्य रूप होता है ई वेपिंग या ई सिगरेट। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि स्वर्ण आभूषण के लिए हॉल मार्किंग को कितने श्रेणियों में विभाजित किया गया है? तो कितने श्रेणियों में किया गया है? तो फ्रेंड्स ये तीन श्रेणी में किया गया है, ठीक है, चौदह कैरेट, अठारह कैरेट और बाईस कैरेट। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि ग्रीन जीएनपी, ग्रीन जीएनपी का आरंभ कब किया गया था? तो देखिए ग्रीन जीएनपी का जो आरंभ है ये किया गया था उन्नीस सौ पंचानवे में, ठीक है, सर्वप्रथम वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में ग्रीन जीएनपी का प्रारंभ किया गया था। तो राइट आंसर वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे हो जाएगा। वास्तविक समय सकल भुगतान का वास्तविक अर्थ क्या है? तो देखिए इसका जो अर्थ हो जाएगा वो हो जाएगा आपका एक बैंक द्वारा दूसरे बैंक को वास्तविक समय में मुद्रा हस्तांतरण, ठीक है। चलिए वास्तविक समय और सकल आधार पर होता है यह हस्तांतरण, तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। उसके बाद देखिए आईएमएफ ने एसडीआर को मुद्रा के रूप में कब अपनाया था? स्पेशल ड्राइंग राइट्स इसको कहा जाता है एसडीआर को, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका 1970 में, ठीक है, 1970 में इसे मुद्रा के रूप में व्यवहार में अपनाया था। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, और निर्णय कब लिया गया था? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में इसको अपनाने का निर्णय लिया गया था और अपनाया गया 1970 में। उसका आज़ादी के पूर्व राष्ट्रीय नियोजन समिति का अध्यक्ष कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। Option number C right answer इसका हो जाएगा।
उसके बाद देखिएगा कि भारत निर्माण योजना के तहत इनमें से कौन से घटक सम्मिलित नहीं है। भारत निर्माण योजना के तहत तो देखिए ग्रामीण क्षेत्रों में आधारभूत सुविधाओं के विकास के हेतु सरकार ने भारत निर्माण कार्यक्रम का शुभारंभ 2005 में किया। इसके जो प्रमुख घटक हैं वो सिंचाई है, ग्रामीण सड़क है, ग्रामीण आवास है, ग्रामीण विद्युतीकरण है, ग्रामीण दूरसंचार है और ग्रामीण जल आपूर्ति है। तो देखिए सिंचाई है, आवास है, सड़क है, विद्युतीकरण है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सभी हो जाएगा। इनमें से कोई नहीं, नहीं पूछा गया तो इनमें से कोई नहीं होगा, तो इसीलिए राइट आंसर ऑप्शन नंबर इसका ई हो जाएगा, क्योंकि ये सभी सुमेलित हैं, मतलब सभी इसमें शामिल हैं। उसके बाद देखिए भारत का प्रथम पेमेंट बैंक किस कंपनी के द्वारा स्थापित किया गया था? तो फ्रेंड्स ये किया गया था किसके द्वारा बताइए? तो ये किया गया था आपका एयरटेल एम कॉमर्स के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। Right answer option number D हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रीमियर पर निर्गमन का अर्थ है, प्रीमियम पर निर्गमन का अर्थ जो है ये क्या है? जब कंपनी अपने शेयर अंकित मूल्य से अधिक मूल्य पर बेचती है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद देखिएगा कि पूंजी खाते में रुपया के पूर्ण परिवर्तनीयता के उद्देश्य से किस समिति का गठन किया गया था? ये अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जाता है। तो ये ये किया गया था आपका तारपोर समिति, ठीक है, तारपोर समिति का गठन किया गया था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। भारत का विश्व के उद्यमशीलता परितंत्र में कौन सा स्थान है? तो राइट आंसर तीसरा स्थान है, ठीक है, तीसरा स्थान है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद देखिए डर्टी फ्लोटिंग शब्द प्राय प्रयोग होता है। डर्टी फ्लोटिंग शब्द जो है ये प्रयोग किया जाता है प्राय मुद्रा के संदर्भ में, ठीक है, तो मुद्रा के संदर्भ में हो जाएगा। उसके बाद देखिए विश्व बैंक द्वारा भारत को किस आय श्रेणी के वर्ग में रखा गया है? तो ये रखा गया है निम्न मध्यम आय वर्ग में, ठीक है, तो right answer option number C हो जाएगा। किस संविधान संशोधन के तहत संपत्ति का अधिकार को मूल अधिकार के दर्जे से हटा करके विधिक अधिकार का दर्जा दिया गया? तो ये दिया गया था आपका चौवालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। Option number C right answer इसका हो जाएगा। और इसको जो है अनुच्छेद 300 क में रख दिया गया विधिक अधिकार के रूप में। उसके बाद देखिए ग्यारहवें मूल कर्तव्य को संविधान में कब जोड़ा गया था? तो ये मूल कर्तव्य है, ठीक है, टोटल ग्यारह मूल कर्तव्य है और ग्यारहवां मूल कर्तव्य जो है फ्रेंड्स ये 2002 में जोड़ा गया था, छियासीवां संविधान संशोधन, ठीक है, छियासीवां संविधान संशोधन के द्वारा। और इसमें जो है छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को शिक्षा का अवसर प्रदान करने का कर्तव्य जो है बच्चों के माता पिता या संरक्षण पर आरोपित किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए सभी कथन आपको चारों दिखाई दे रहे हैं, बताइए इसमें से सत्य कथन कौन सा है? तो प्रत्येक पाँच वर्ष पर वित्त आयोग का गठन किया जाता है, ये आपका सही है। वित्त आयोग आर्टिकल 280 में है, गठन का अधिकार राष्ट्रपति के पास होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि मुख्य सूचना आयुक्त के वेतन और भत्ते वही होंगे जो, तो देखिए उनके वेतन और भत्ते वही होंगे जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त का है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त का। तो सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के सदस्यों का कार्यकाल। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? अरुण कुमार मिश्रा है वर्तमान में, ए के मिश्रा। राइट आंसर हो जाएगा तीन वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु तक। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखेंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिएगा कि किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति को संसद के दोनों सदनों का सत्र बुलाने, सत्रावसान करने तथा लोकसभा को विघटित करने का अधिकार है? तो ये है आर्टिकल 85 में। ये क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी कराया हुआ है। उसके बाद देखिए भारत के कितने राज्यों में द्विसदनात्मक विधानमंडल हैं? तो छह राज्यों में है। ये राज्य हैं उत्तर प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र। ठीक है, तो right answer option number B हो जाएगा छः। लोकसभा का कौन सा प्रस्ताव पारित कर, लोकसभा कौन सा प्रस्ताव पारित कर मंत्रिमंडल को हटा सकती है? तो ये आपका क्या हो जाएगा बताइए? तो सही आंसर हो जाएगा आपका अविश्वास प्रस्ताव पत्र। ठीक है, चलिए ये लोकसभा में लाया जाता है अविश्वास प्रस्ताव पत्र, विपक्ष के द्वारा लाया जाता है सरकार के विरुद्ध में। उसके बाद लोकसभा के संदर्भ में सदन का नेता का अर्थ क्या होता है? जो बहुमत का दल का नेता होता है तो प्रधानमंत्री ही होता है मेनली, प्रधानमंत्री या प्रधानमंत्री द्वारा नामित मंत्री। उसके बाद देखिएगा कि राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव किनके द्वारा किया जाता है? तो फ्रेंड्स इनका चुनाव जो है ये किया जाता है राज्य राज्य के विधानसभाओं के सदस्यों के द्वारा। Option number A right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए भारत के राष्ट्रपति चुनाव में विवाद की स्थिति उत्पन्न होने पर फैसला करने का अधिकार किसके पास है? तो यह अधिकार जो है यह किसके पास है? उच्चतम न्यायालय के पास है। ठीक है, उच्चतम न्यायालय के पास है, ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि सुप्रीम कोर्ट के एक तदर्थ शिखर के रूप में अस्थायी अवधि के लिए किसे नियुक्त किया जा सकता है? तो ये नियुक्त किया जा सकता है उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को। ठीक है, किसको? तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में सुमेलित करना है, तो देखिए बराबर की गुफा जो है ये आपका हो जाएगा गया में। उसके बाद देखिए सोन भंडार गुफा ये राजगीर हो जाएगा। राजप्रसाद यक्ष यक्षिणी की मूर्ति ये पटना हो जाएगा और अशोक स्तंभ वैशाली हो जाएगा। तो इसको आप लोग मिला लीजिएगा, राइट आंसर ए हो जाएगा। उसके बाद देखिए द्विसदनीय विधानसभा का तात्पर्य क्या है? सभी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, बताइए इसका तात्पर्य क्या है द्विसदनीय विधानसभा का तात्पर्य। तो देखिए फ्रेंड्स विधायकों को दो अलग विधानसभाओं में बांटा जाता है। ठीक है, विधायकों को दो अलग विधानसभाओं में, option number C right answer इसका हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, एक विधान परिषद है और विधान सभा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त के पद से कौन हटा सकता है उसको? तो देखिए ये कौन हटा सकता है फ्रेंड्स, ये आपको कौन हटा सकता है इसको? तो ये संसद के दोनों सदन के जो सदस्य हैं उनके द्वारा हटाया जा सकता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वित्तीय आपातकाल से संबंधित प्रावधान वर्णित है? वित्तीय आपातकाल आर्टिकल 360 में है, भारत में एक बार भी नहीं लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि बानवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में निम्नलिखित भाषाओं में से किसे शामिल नहीं किया गया है? टोटल 22 भाषाएं हैं, आपको पता है, बताइए किसे शामिल नहीं किया गया? तो ये कन्नड़ को शामिल नहीं किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा कि धर आयोग और जेवीपी समिति के गठन का उद्देश्य क्या था? तो बताइए इनका उद्देश्य क्या था? तो राइट आंसर हो जाएगा भाषाई आधार पर आधारित राज्यों के पुनर्गठन की व्यवहार्यता देखना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? सभी कथन आपको दिखाई दे रहे हैं स्पष्ट, पढ़ के बताइएगा इसमें से कौन सा कथन सत्य दिया गया है। ठीक है, वीडियो को पॉज कर लीजिए और इनको पढ़ करके बताइए, बताइए अब कौन सा इसमें से सत्य हो जाएगा। तो देखिए इसमें से जो सत्य कथन है वो आपका हो जाएगा राष्ट्रपति के महाभियोग को संसद के दोनों सदनों में लाया जा सकता है। बिल्कुल महाभियोग दोनों सदन में लाया जा सकता है, राज्यसभा में भी और लोकसभा में भी। आर्थिक सर्वेक्षण दस्तावेज संसद में कब प्रस्तुत की जाती है? तो देखिए फ्रेंड्स ये प्रस्तुत कब की जाती है? ये बजट प्रस्तुत करने के एक दिन पूर्व की जाती है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि भारत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो यह अनुच्छेद 338 के तहत किया गया है। ठीक है, 338 के तहत। उसके बाद देखिए संघ लोक सेवा आयोग में कुल कितने सदस्य होते हैं? संघ लोक सेवा आयोग में जो है टोटल कितने सदस्य होते हैं? तो एक अध्यक्ष एवं 10 सदस्य होते हैं, यानी कि 11 होते हैं। Option number C right answer हो जाएगा। उसके बाद देखिए कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता के संबंध में संसद को शक्ति प्रदान करता है? छुआछूत से संबंधित आर्टिकल 17 है। उसके बाद देखिए बिहार के कुल कितने जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं? बिहार जो है केवल नेपाल एक ही देश से सीमा साझा करता है। ये 7 हैं। कौन कौन से जिले हैं? पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज। बिहार का मैदानी भाग बिहार के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितना प्रतिशत है? तो ये 95 प्रतिशत है। बिहार के निम्नलिखित हिस्सों में से कौन सा हिस्सा भूतात्विक दृष्टि से अपेक्षाकृत नवीनतम है? तो ये नवीनतम हो जाएगा आपका इसमें से उत्तरी गंगा मैदान। ठीक है, ये नवीनतम है। वर्तमान में बिहार के लोकायुक्त कौन है? तो देखिए सबसे पहले तो आपको बिहार के जो प्रथम लोकायुक्त थे न्यायमूर्ति श्रीधर वासुदेव थे, श्रीधर वासुदेव पहले, और वर्तमान में अभी पूछा गया है तो ये है न्यायमूर्ति श्याम किशोर शर्मा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि बिहार किस क्षेत्रीय परिषद के अंतर्गत आता है? देखिए फ्रेंड्स बिहार जो है ये पूर्वी क्षेत्रीय परिषद में आता है। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद में बिहार, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा आते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिएगा कि बिहार में गंगा नदी पर पुल सर्वप्रथम कहाँ बना था? तो सर्वप्रथम जो है पुल ये उन्नीस सौ उनसठ में जो है यह मोकामा में बना था, राजेंद्र सेतु के नाम से। तो राइट आंसर हो जाएगा मोकामा में।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि किस फसल के उत्पादन में श्रेष्ठता हासिल करने हेतु बिहार को कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया गया था। तो ये प्रश्न पिछले बार बीपीएससी में पूछा गया था, छियासठवीं बीपीएससी में। तो गेहूं और मक्का के उत्पादन में, तो गेहूं और मक्का, तो एक से अधिक राइट आंसर इसका हो जाएगा। फ्रेंड्स इकतालीस से लेकर के 150 तक में मैथ के क्वेश्चन है, ठीक है फ्रेंड्स। इनका पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूंगा, टेलीग्राम का नाम हमारा success kendra ही है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जुड़ जाइएगा। प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसे शेयर भी जरूर कर दीजिएगा।